दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आलोक इंडस्ट्री लिमिटेड के बारे में। अगर हम बात करें फ्राइडे का सेशन यानी पाँच जनवरी के दिन, तो आप देख रहे होंगे कि तो लगभग ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट मारा हुआ है, मतलब कि thirty two point fifty five पे ये ट्रेड कर रहा है। अगर इसके फाइव डेज़ का डाटा देखें तो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट का अपर सर्किट लगा हुआ है, मतलब कि दस रुपये का डिफरेंस दिख रहा है इन पाँच दिनों के अंदर। आखिर इतनी तेज़ी देखने को मिल क्यों रही है हमें इन पाँच दिनों में? ऐसा क्या हुआ कि आखिर में? अगर आप देखेंगे तो रिलायंस ने एक फंड रिलीज़ करने की बात कही है, लगभग थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ की फंड रिलीज़ करने का उन्होंने बात की, जिसके कारण हमें ये तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर हम एक साल का डाटा देखें तो लगभग 112 परसेंट का हमें अपर सर्किट दिख रहा है, मतलब कि सेवनटीन रुपीज़ का फ़र्क हमें दिख रहा है इन बीते एक साल के अंदर। आखिर ऐसा उस समय भी क्या हुआ था? अगर हम बात करें पीछे एक साल पहले की बात, तो जिसमें पंद्रह से सोलह लाख रुपये के आसपास ये ट्रेड चल रहा था। जब रिलायंस ने इसे ओवरटेक किया और उन्होंने अपने फंड रिलीज़ करने की बात की, लगभग कुछ 600 करोड़ का फंड रिलीज़ किया था, जिसके कारण, क्योंकि हम जानते हैं कि आलोक इंडस्ट्रीज़ के ऊपर डेप्ट बहुत ही ज़्यादा है, जिसके कारण आलोक इंडस्ट्री अपने आगे नहीं बढ़ पा रहा। तो जब से रिलायंस ने इंडस्ट्री ने फंड रिलीज़ करने की बात की तो हमें 16 से डायरेक्ट 21, 22 के आसपास ये जाते हुए देखा, लेकिन फिर से वो 22 के आसपास ही ट्रेड कर रहा था। फिर रिसेंटली जैसे रिलायंस ने फिर जैसे ही उन्होंने फंड रिलीज़ की बात की थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ की, तो फिर से हमें ये थर्टी टू के आसपास आते हुए दिख रहा है। तो क्या ये संभावना बन रही है कि ये आगे भी जा सकता है? क्या ये इस यहीं से ये पीछे भी जा सकता है, या हो सकता है कि यहाँ से गिर जाए वापस? क्योंकि अगर हम इसका पाँच साल का डाटा देखें तो आप देखेंगे कि 2022 के आसपास ये एक बार फिर से थर्टी टू के आसपास ये गया था, फिर वहाँ से उसने रिटर्न लेके फिर से वो 2023 में ये अपने एक लेवल पे ट्रेड कर रहा था। फिर अभी अगर हम अभी अगर रिसेंट का देखें तो फिर से ये थर्टी टू के आसपास दिख रहा है। मतलब हो सकता है अगर ये यहाँ का लेवल तोड़ता है तो हमें ये फोर्टी के पार जाते हुए दिख सकता है। अगर यहाँ से बाउंस बैक करता है तो फिर से हमें ये ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री के आसपास देखने को मिलेगा। अब जो न्यूज़ जो आई है उसे देख तो आप यहाँ देखेंगे Alok industry share soar on thirty three hundred crore fund infusion by R E L. मतलब रिलायंस के तरफ से जो इन फंड जो इन्फ्यूज़न किया गया थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ के बाद, उसके बाद आलोक इंडस्ट्री का जो शेयर था वो अपनी ऊंचाइयों पे पहुंच गया। तो ये जो बड़ी न्यूज़ है जिससे कारण हमें आलोक इंडस्ट्रीज में इतनी बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है, क्योंकि जो मेन रीज़न यही है। तो हो सकता है कि अगर ये लेवल को क्रॉस करेगा तो हो सकता है हमें फोर्टी के पार दिखने को मिल सकता है, नो डाउट इसमें। लेकिन अगर यहाँ से बाउंस बैक करता है या रिलायंस की तरफ से जिस तरह से फंड दिया गया है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि इसका डेप्ट को कम करने के लिए रिलायंस ने ये फंड रिलीज़ किया गया है। तो आगे भी अगर इसका न्यूज़ देखें तो इसमें ये लिखा हुआ है कि share of Alok industry jumped up and hit their upper circuit after the promoter Reliance Industries infuse thirty three hundred crore by subscribing to preference share issued by the textile company. जो इनके तरफ से जो थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ दिया गया इस कंपनी में, टेक्सटाइल कंपनी, क्योंकि ये टेक्सटाइल कंपनी है, तो company issue and allotted thirty three hundred crore non convertible Redeemable preferences share with a coupon of nine percentile of REL following board approval in November and the approval of shareholder last week. कहना उनका वही है कि इनके तरफ से जो फंड रिलीज़ किया गया इनके कारण हमें इसमें शोर इसमें ऊंचाइयाँ देखने को मिल रही है। क्योंकि आप अगर देखेंगे the stock of Alok Industry open at 21.65 on the NSE and was under pressure in early trade. आराम से ये अर्ली ट्रेड पे ये अपने अंडर प्रेशर में वर्क कर रहे थे कि after the an exchange feeling about the issue of preferences share of REL the share price turn positive and it soon hit the 20% upper circuit ending at 25.80। कहना वही है क्योंकि जब ये 21 पे ट्रेड कर रहा था ये प्रेशर पर जिस तरह था, जब से रिलायंस की तरफ से ये न्यूज़ आई उसके बाद हमें डायरेक्ट हमें 20% का अपर सर्किट देखने को मिला और ये डायरेक्ट जो पहुंच गया वो 25.80 पर पहुंच गया। उसके बाद से अगर अभी हम देखें बीते तीन दिन के अंदर तो ये 32.55 पे ट्रेड कर रहा है। जाहिर सी बात है ये इसके ऊपर जो न्यूज़ आई है काफ़ी बहुत बड़ी खबर है। तो अगर इसकी वॉल्यूम देखें तो लगभग 34 करोड़ के आसपास ये ट्रेड कर रहा था फ्राइडे के सेशन में। मतलब काफ़ी ज़्यादा ये रुझान देखने को मिला हमें इन्वेस्टर की तरफ से और रिटेलर की तरफ से, मतलब काफ़ी ज़्यादा ये मार्केट में छाया हुआ है। तो क्या लगता है कि ये आगे भी जा सकता है इसके? अगर इसके हम आगे और बात करें तो जो मनी कंट्रोल यूजर है उनके तरफ से जो रिकमेंड किया गया है अगर आप देखेंगे तो 81% बोला बोल रहे हैं कि इनमें बाई करने के लिए 81% यानी 100% में लगभग 81%। और जो इनके तरफ से जो सेल के लिए कहा गया है वो है 19% का, काफ़ी कम है। मतलब अगर हम कुछ समय पहले देखें तो ये 50% का था बाई का, 20% सेल का था। अगर यहाँ हम देखें होल्ड किया तो ये 0% अभी दिखा रहा है, लेकिन कुछ समय पहले ये दिखा रहा था 20%। मतलब काफ़ी ज़्यादा हमें इंप्रूव देखने को मिल रहा है आलोक इंडस्ट्रीज़ के ऊपर। आगे और हम बात करें तो जो अगर हम इसका देखें इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी इसका अगर देखें तो जो लास्ट ट्रांजैक्शन जो हुआ था इनसाइडर की तरफ से वो हमें 2023 में 31 जुलाई हमें लास्ट देखने को मिल रहा है। इसका नाम है मंजारी नागोरी की तरफ से। इन्होंने प्राइस पे कितने प्राइस पे खड़ा था देखेंगे आप तो पंद्रह रुपया पंद्रह पैसा पे इन्होंने आठ अस्सी हज़ार शेयर इन्होंने खरीदा था। मतलब उस समय हमें इनसाइडर में हमें कुछ हलचल देखने को मिल रहा था, लेकिन उसके बाद हमें अभी तक कोई नहीं देख ट्रांजेक्शन देखने को मिला है। तो ये भी एक मेन कारण है जो शेयर उस समय तक अभी तक आगे बढ़ नहीं पाया है। अगर आप जैसे रिलायंस में देखें, जैसे इन्होंने इन्वेस्ट किया है, हो सकता है कि अगर इसमें इंसाइडर का इसमें भरोसा आ जाए, जिस तरह से इंस्टीट्यूशन जो भी होते हैं वो सब भी अगर भरोसा करने लगे, अगर अपने इसमें बैलेंस में पैसा इसमें फंड आने लगे, तो जाहिर सी बात है हमें ये 40 नहीं 50 के पार भी जाते हुए दिख सकता है। अगर हम बात करें इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न का तो आप देखेंगे तो जो प्रोमोटर्स का जो होल्डिंग है 75% का इसमें होल्डिंग दिखा रहा है।
वो लगातार अभी तक अनचेंज्ड है। मतलब अभी तक 2022 से सितंबर से देखें और 2023 का सितंबर तक देखें तो ये अभी तक इसमें कोई बदलाव नहीं आया है, ना ही कोई सेलिंग आया है, ना ही कोई बाय आया है। मतलब अभी भी इसमें कोई हलचल हमें दिखने को नहीं मिल रहा है। एफ आई का जो अगर हम इसका देखें तो 2.15% ही इसमें बस सिर्फ इसका शेयर है, वह काफ़ी ज़्यादा कम हमें देखने को मिल रहा है। और जो सबसे ज़्यादा हमें देखने मिला प्रोमोटर्स के बाद वो है डी आईज़ का, लगभग 22% का हमें इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न दिख रहा है डी आईज़ के तरफ से। तो अगर हम जिस तरह से बात कर रहे थे प्रोमोटर्स की इसमें फंड आने की, जिस तरह से अभी बात की हमने, मैंने थोड़ा देर पहले इंसाइडर के बारे में ट्रांजेक्शन की दो हज़ार जुल जुलाई में के बाद दो हज़ार तेईस के, उसके बाद से जो इंसाइडर की तरफ से कोई ट्रांजेक्शन आया ही नहीं है, ना प्रोमोटर्स का भी कोई इसमें खरीदारी देखने को मिल रहा है, जिसके कारण ये अभी तक फंसा हुआ है। जिस तरह से रिलायंस ने अभी फंड रिलीज़ किया है, हो सकता है हमें कुछ दिनों में प्रोमोटर्स का भी इसमें भरोसा देखने लगे, फंड आते हुए भी दिख जाए हमें। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ये हमें फोर्टी के पार दिख सकता है, क्योंकि ये इस समय अभी बहुत बड़ी चांस मौका भी चल रहा है। क्योंकि अगर हम बात करें सुजलॉन का भी, तो वो भी बहुत बड़ी डेप्ट कंपनी थी, नौ दस रुपये के आसपास ये शेयर चल रही थी, लेकिन जैसे ही उसमें डेप्ट कम करते गया, उसने उसके रेवेन्यू बढ़ा, प्रॉफिट बढ़ा, तो हमें उसमें अच्छी खासी उछाल देखने को, अभी थ्री हंड्रेड परसेंट हमें उछाल देखने को मिली एक साल के अंदर, जो कि अभी फोर्टी के आसपास वो ट्रेड कर रहा है। हो सकता है कि अगला जो सुजलॉन है बन जाए ये आलोक इंडस्ट्री, क्योंकि जिस तरह से इसमें फंड आ रही है और जिस तरह से लोगों का इसमें वॉल्यूम भी आपने हमने बात किया कि लगभग थर्टी फोर करोड़ का वॉल्यूम भी इसमें देखने को मिल रहा है हमें, तो जाहिर सी बात इसमें अच्छी खासी हमें तेज़ी देखने को मिल रही, आगे भी देखने को मिल सकती है। और मैं आपको ये भी नहीं कहूँगा कि ये हमें रिसेंट हमें देखने को मिल जाए, इसमें और तेज़ी देखने को मिल जाए, हो सके यहाँ से गिर जाए, गिर भी सकता है यहाँ से। इसलिए मैं कहूँगा कि आप खरीदारी करें, लेकिन पूरे फंड का यूज ना करें एक बार में। आप बाई ऑन डिप्स भी यूज कर सकते हैं। अगर मान ये और आके जाता है तो आप इसे अपने वॉच लिस्ट में रख के इसे देख भी सकते हैं, लेकिन जल्दबाजी में कोई फैसला लेना सही नहीं होगा, क्योंकि इसमें थोड़ा रिवर्सल तो आएगा ही, हमें थोड़ा रिवर्सल देखने को मिलेगा, जाहिर सी बात है। तो आप इंतज़ार करें या हर गिरावट पे आप ख़रीदारी भी करें। आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो आप इसे सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो डालूँ सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको ही मिले। Thank you दोस्तों।